प्री बच्चों अब जीत क्लासेश में आपका विलकम है अब जीत क्लासेश में आपका स्वागत है आज हम सेकंड वीडियो सूट कर रहे हैं बैलूम एंड सर्फेस एरिया जाफे सोलिड इसके अंतरगर प्रिवच्चों इसके अंतरगर्थ आज हम सिलेंडर की चर्चा करेंगे जिसे हम हिंदी में बेलन कहते हैं सिलेंडर कई टाइप के होते हैं आपने देखा होगा जैसे सर्कुलर पिलर्स यहनी गोला कार खंबे सर्कुलर पाइप गोला कार पाइप रोड रोलर रोड रोलर आपने देखा होगा गय सिलेंडर यह सब क्या होते हैं सिलेंडर के अंतरगर्थ आते हैं प्रिवच्चों सिलेंडर कैसे जनरेट होता है इसके अब चर्चा करेंगे जैसे मान लीजिए कि यह हमारा क्या है रेक्टेंगिल है क्या है बच्चों, रेक्टेंगिल है, इसको हम रेक्टेंगिल बना देते हैं, यह हमारा कम्प्लीटली क्या है बच्चों, रेक्टेंगिल है, ठीक है, और इसको आगे बढ़ा जेते हैं, इसको हम अक्ठ मान लेते हैं, यनि ए डैस और बी डैस, या इसको हम इस तरह लिख द कुने कियाक ये जेटे हैं कुई मिश्कों य अक्ष मानेंगे वाई-वाई-डेस वाई-एड़-वाई-डेस ठीक है इसको तको तक कम तक मीनिग ये है सिरेंडर सिरेंडर की मेंफिन चाइडर को हम अक्ष उसक्राइब करें अक्ष क्या निट करने बच्चों अग ठीक है इसको हम रिप्रेजेंट कर देते हैं चलिए यह है और यह हमारा बी है और यह सी है और यह बच्चों क्या है डी है ठीक है यहीं सिलेंडर कर की एक साइड जो यहाँ पर लेंथ है यहाँ पर एडी क्या है बच्चों लेंथ है बीसी क्या है लेंथ है किसका रेक्टेंगिल का किसका लेंथ है रेक्टेंगिल का और एबी हमारा ब्रेथ है डीसी यहाँ पर क्या ह ब्रेथ है यदि हम इस रेक्टेंगल को यदि हम इस रेक्टेंगल को वाई अक्ष के परिता वाई अक्ष के परिता वाई अक्ष के परिता मूब करा दें ठीक है वन राउंड करा दें तो यह किसमें जनरेट हो जाता है वैच्चों किसमें जनरेट हो जाता है ये सिलेंडर में किसमें जनरेट हो जाता है सिलेंडर में ये देखो ठीक है मूब कराने पे ये बच्चों सिलेंडर में जनरेट हो जाता है इस तरह वन राउंड करेंगे ते एक सर्किट बनेगा इसको हम मूब कराएंगे तिये बच्चों किसमें जन्रेट हो गया सिलेंडर में समझ मैं है इसी लिए सिलेंडर की यहां पे डिपनिशन दी गई है तोलीट फार्म बाई कांशी दियरिंग वन साइड आप ए रेक्टेंगल आइस एंड अक्सेज एंड रोटेटिंग इट थो इस अक्सेज इच काल्डे परपेंडी कुलर सिलेंडर आर सिलेंडर ठीके बच्चों यनि किसी आयत की किसी रेक्टेंगल की एक भुजा को अक्ष मान कर उसके परिता आयत को घुमाने से जो ठोस बनता है उसे लंब रित्ती बेलन या सिलेंडर कहते हैं पुना रिपीट दा सॉलिड फार्म्ड बाई कांसी डियरिंग वन साइड आफे रेक्टेंगल आयस आयन अक्सेज आयन रोटेटिंग इट थो इस अक्सेज इस काल्डे परपेंडी कुलर सिलेंडर आर सिलेंडर ठीक है बच्चों कोई प्राब्लाम यहां पर जो एडी है यहां पर डी पॉइंट था यहां पर जो बच्चों एडी है इस पॉइंट से जहां पर हम डार कर रहे हैं इस पॉइंट और इस पॉइंट ए और डी जो लाइन सिग्मेंट है इसे हम क्या बोलते हैं इसे कहते हैं बच्चों हाइट आपदा सिलेंडर क्या कहेंगे हाइट आपदा सिलेंडर BC को हम क्या कहेंगे यहां पर? BC को भी कहेंगे हाइट आपदा सिलेंडर क्या बोलेंगे हाइट आपदा सिलेंडर इसे क्या कहेंगे रेडिया साब्दा सिलेंडर क्या कहेंगे बच्चों रेडिया साब्दा सिलेंडर समझ मैं आप कोई प्राब्लाम अब इसको बच्चों और इस प्लेम करते हैं देखिए हमने एक इस चीज को समझिएगा प्री बच्चों इस जिसको हम डार कर रहें यह बना रहे हैं इसको बोलते हैं फ्लैट फेस क्या बोलते हैं फ्लैट फ्लैट फ्लैज सिलेंडर में दो फ्लैट फेस होते हैं कितने होते हैं बच्चों दो फ्लैट फेस होते हैं फ्लैट फेस कितने प्लैट फेस होते हैं दो ठीक है और यह जो है जिसको हम प्लस प्लस कर रहे हैं कि यह किसको हम क्या बच्चों बोलते हैं कवर्ड फेस क्या बोलते हैं कवर्ड फेस कवर्ड फेस कवर्ड फेस कवर्ड फेस को हम बोलते हैं फ्लैट फेस को क्या खागे जाता है सबस्पाट फलक हैं और यह कर्वड फेस क्या क्या है कर्वड फेज क्या है कर्वड फेज इसको बोलते हैं वक्राकार फलक क्या बोलते हैं वक्राकार फलक ठीक है बच्चाओं ये जर आप इसी में समझीएगा ध्यान से देखो आम यहां पर क्रास कर दे रहे हैं कि बीट बीट में कट कर दे रहे हैं इस प्रकार देखिए यह लेंथ आप जो बाउंडरी बन रही है इस लेंथ आप बाउंडरी को बोलेंगे कवार्ड एज क्या बोलेंगे कवार्ड एज कवार्ड एज कवार्ड एज क्या कहेंगे बच्चों कवार्ड एज तो इसमें कितने कवार्ड एज होते हैं दो कवार्ड एज भी होते हैं कवार्ड एज समझ माया एक सिरेंडर में दो फ्लैट फेस होते हैं एक कवर्ड फेस होते हैं और दो कवर्ड एज होते हैं ठीक है समझ माया यहीं कवर्ड एज जो होता है यहां पर दिखा दे रहे हैं कवर्ड एज हमारा एक सर्किल है लेंथ आपदा पहले सर्किल बना लेचे हैं कवर्ड एज जो है किसके आकार का होता है सर्किल के आकार का होता है यह ठीक है बच्चों यह जो पोर्षन हमने वहां पर दिखाया है बाउन्डरी को इसी को बोलते हैं बच्चों कर्ड एज क्या बोलते हैं कर्ड एज क्लियर कोई प्राब्लाम इसको नोट कीजिए बिटा दे यह सर्किल प्री बच्चों यह क्या है रेक्टेंगिल है क्या है रेक्टेंगिल रेक्टेंगिल में क्या होता है अपोजिट साइट सार इक्वर इस काड़े रेक्टेंगिल है अगर हम इसे फोल्ड कर दें क्या कर दें फोल्ड कर दिया क्या कर दिया इसको फोल्ड कर दिया तो हमारा जो लेंथ है यह किसमे कनवर्ट हो गया सरकमफ्रेंस आफे सरकिल लेंथ किसमे कनवर्ट हो गया बच्चों सरकमफ्रेंस आफे सरकिल और यह जो ब्रेथ है ब्रेथ किसमे कनवर्ट हो गया height आप दा cylinder height आप दा cylinder ठीक है बच्चों breath किसमे convert हुआ height आपे cylinder और length हमारा किसमे convert हो जाएगा circumference आपे circuit ठीक है बच्चों देखिए जैसे मान लीजे rectangle है यह हमारा क्या है बच्चों rectangle है क्या है rectangle है इसका नाम है A B C D यह rectangle है ठीक है या आप इसको नाम नहीं देते हैं length इसको मैंसे कह देते है length length और यह क्या है breath है ठीक है अगर हम इसको fold कर दें ठीक है क्या कर दें fold कर दे किसके परिता length ठीक है अगर हम length को fold करते हैं तो यह इस तरह बन जाएगा length हमारा किसमे convert हो जाएगा circumference हो जाएगा circle और breath बच्चों किसमे convert हो जाएगा height आप दा cylinder यह किसमे convert हो जाएगा height आप ए cylinder ठीक है तो यह यह लेंस जो है circumference आप इस circle में convert हो जाता है 2 pi r ठीक है और यह हमारा किसमे convert हो जाता है sorry breath हमारा किसमे convert हो जाता है height में breath बच्चों किसमे convert होता है height आप ए cylinder ठीक है यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस होता है इसे क्या बोलते है radius आपे cylinder ठीक है समझ में आ रहा है ठीक है और इसको क्या कहते है बच्चों height आप दा cylinder यह height हो गया और यह हमारा क्या हो गया radius ठीक है अब यहां पर देखे किसके आकार का है circle क्या आकार का है किसके आकार का है बच्चों circle circle को और सही बना देते हैं यनि फ्लेट फेस जो है यह circle होता है ठीक फ्लेट फेस फ्लेट फेस के अंतर पूरा आ जाता है ठीक है और यह जो boundary है इसको क्या बोलते है circumference length of boundary इस card circumference ठीक है अब आप ने circle को पढ़ा होगा circle में क्या पाए जाता है radius length आप boundary को क्या बोलते है बच्चो circumference इस point ओ को क्या बोलते है यहाँ पर point ओ है इसको क्या बोलते है center center आपे circuit आपने circuit का area पढ़ा होगा area आप circuit क्या होता है πाई आप square unit circumference आप circuit आपने पढ़ा होगा यह क्या होता है 2 πाई अब बच्चों हम फार्मुणे की चर्चा करेंगे बिटा दें यह ज़िए प्री बच्चों यह हमारा क्या है सिलेंडर है क्या है यह बच्चों सिलेंडर ठीक है सिलेंडर में दो बेसे जोते हैं कितने वेस होते हैं एक अपर एक यह नहीं ताफ बेस और एक क्या होता है बाटम बेस दो बेस होते हैं ठीक है और यह बेस किसके क्या का हो का है कि कि स्क तक तक मिला धिये ही क्या खाहा जाएगा रेडिय सा भुटर इसा ध्यास रेंडर इन पॉइंटों को मिला देते हैं इसको क्या बोलेंगे हाइट आफ दा सिरेंडर ठीक है उच्छों तो पहला फार्मूला है बाइरूम आफ दा सिरेंडर बाइरूम आफ दा सिरेंडर टेके बच्छों तो क्या होता है एरिया आफ बेस अरिया आफ बेस इन्टू हाइट area of base into height प्री बच्चों area of base किसके आतार का है circle के आतार का है दिखेंगे area of a circle into height area of a circle into height प्री बच्चों area of circle क्या होता है पाई आर square height yes ठीक है तो बैलूम आप cylinder V, V equal to क्या जाएगा पाई आर square yes ठीक है, cubic unit cubic units समझ माया, कोई प्रावलम अब दूसरा है covered surface area of a cylinder curve curve surface area area of a cylinder curve surface area of a cylinder इसको हम यस से रिप्रिजन करते हैं यस इक्वाल टू क्या होगा area of इसको हम यस से रिप्रिजन करते हैं क्या है circumference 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 of a circle into height circumference circumference into height circumference circumference आपे circuit क्या होता है बच्चों 2π r क्या होता है 2π r height को हमने किस से रिप्रिजन किया है yas से ठीक है covered surface area of a cylinder yas equal to a जाएगा 2π r yas square yas yas x बच्चों इस को रहों कीजे अब अम रिका रहेंगे total surface area लिपी cylinder upon when upon बिटा दे ये सर प्री बच्चों तीसरा फार्मूला है टोटल टोटल सर्फेस टोटल सर्फेस एरिया आफ ए सिलेंडर टोटल सर्फेस एरिया आफ सिलेंडर में होगा कर्मूल सर्फेस एरिया कर्मूल सर्फेस एरिया आफ ए सिलेंडर कर्ण सर्फिस एलिया पे सिरेंडर इसमें कितने बेस हैं ? 2 बेस नहीं बच्चों ? 2 बेस जिसको जाल कर रहे हैं यह सब क्या होता है ? 2 बेस . यह सब क्या होता है ? 2 ठीक है ? अब हम किसका एलिया निकालेंगे ? तो टू इन्टू इतने बेश हैं तो बेश हैं टू इन्टू बेश एरिया टू इन्टू बेश एरिया कवर्ड सर्फेस एरिया पे सिरेंडर क्या निकाला था बच्चों टू पाई आर यच ठीके और बेश वाला एरिया क्योंकि बेश एरिया जो है सर्किल क्या अतार का है टू पाई आर इसक्वाइर ठीके अब इसमें से क्या कामन हो सकता है या इसको और हम सिंप्लिफाई कर देते हैं टू पाई आर यच प्लस टू पाई आर इसक्वाइर अब इसमें कामन क्या लिए जा सकता है टू पाई आर ठीके बच्चों यहाँ पर आ जाएगा यच प्लस आर ठीक टूटल सर्फेस एरिया पर सिरेंडर आ गया इसक्वाइर यूनिट्स ठीक है टूटल सर्फेस एरिया पर सिरेंडर यहीं ब्रेकट में दिखा देते हैं इस तरह ठीक है टूटल सर्फेस एरिया पर सिरेंडर यहां क्या रिका टूटल सर्फेस एरिया पर सिरेंडर यहां ब्रेकट में इसक्वाइर यूनिट्स यह निकल करके आ जाए एडियर इसको नोट कीजिए यहनी तोर्टर सर्फेस एरिया आपे सिरेंडर में कर्वड सर्फेस एरिया आपे सिरेंडर और दोनों बेस का एरिया ठीक है इंक्लूड होते हैं इटा दें यह सर प्रिवच्चों हैलो सिरेंडर देखें यह हम बना रहे हैं हैलो सिरेंडर ठीक है यह बच्चों क्या है हैलो सिरेंडर ठीक है यह जिसको हम डार कर रहे हैं यह सब पॉर्शन क्या होते हैं है है यह लो सिरेंडर ठीक है बच्चों समझ मा रहा है है यह सर यह लो सिरेंडर में दो रेडियस होते हैं एक इंटर्नल रेडियस और एक इक्टर्नल रेडियस ठीक है यह capital R से रिप्रेजेंट है, किसे रिप्रेजेंट है बच्चों, capital R से, external radius capital R, internal radius small R, ठीक है, और ये इसका जो center होता है, इस center को मिड़ा देते हैं, ये portion क्या कहा जाता है, height आपे, hello, surrender, ठीक है, समझ जा रहा है, ये सरा, और ये हमारी internal radius है, और ये बच्चों हमारी external radius है, कहुंसी radius है, external, ठीक है, अब हम लिखेंगे, let the, external radius, let the external radius, B, R and इंटर्नल रेडियस, इंटर्नल रेडियस, एंड दा इंटर्नल रेडियस, बी, इस्माल र, क्या रिट्किया बच्चों, इस्माल र, ठीक है, कोई प्राब्लम, तो हम निकालेंगे आप, बैलूम, आफे, मटेरियल, बैलूम, आफे, मटेरियल, जिसको हम डार किये, पूरा पोर्सन क्या हो जाएगा, बैलूम के अंदर गताएगा, ठीक है, बैलूम, आफे, मटेरियल, इक्स्टर्नल बैलूम, इक्स्टर्नल बैलूम, माइनस इंतर्नल बैलूम, इन्तर्नल बैलूम, तो बच्छो के इस है अब इक्स्टरण नर्ब बैलो में क्या हैगा पाई आर इस्क्वाइर एक्स पाई आर इस्क्वाइर इस्क्वाइर एक्स हाइट आर कंडिशन में क्या होंगी सेम होंगी ठीक है हाइट क्या होगा बच्चों आर कंडिशन में सेम होगा चाहे इक्स्टर्नल वैलोम हो चाहे इंटर्नल वैलोम हो ठीक है फिर minus, external दिखाए ना, external में radius अम्हें कर्प्रेप्टन आर से रिप्रिजेन किया है पाई, आर स्क्राइर यच, minus पाई, जिसमाल आर स्क्राइर यच, ठीक है अब यहाँ पिलिख देंगे यूनिट इसकी होगी क्यूबिक यूनिट क्यूबिक यूनिट ठीक है बच्चों कोई प्राब्लम रोजर प्री बच्चों अब हम निकालेंगे कर्वड सर्फेस एरिया आफे हैलो सिरेंडर कर्व सर्फेस एरिया कर्व सर्फेस एरिया आफे हैलो सिरेंडर ठीक है इसमें क्या होगा इक्स्टर्नल सर्फेस इक्स्टर्नल सर्फेस सिरेंडर्फेस इक्सप्टर्नलसर्फेस इक्सटर्नलसर्फेस विहसं हमत्र व्क्षेस इक्सा इननलसर्फेस ठेके बच्चों, external surface plus internal surface, external surface, external surface क्या ने काला है? क्या है यह बच्चों, टू पाई, कैप्टन आर यज, ठीक, प्लस, टू पाई, आर यज, अब इन दोनों को एड कर देंगे, क्या जाएगा, टू पाई, और यज, कामन हो सकते हैं, टू पाई हमने कामन लेडिया, इस तरफ, ब्रेकट में क्या बचेगा, और, इक्स्टर्नल रेडियस, और, इंटर्नल रेडियस, और, टू पाई कामन लेडिया, इन टू यज, ठीक है बच्चों, यह निकला, कवर्ड सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर यहां पर लिख देंगे इसको आयर यूनिट्स इसको नोट कीजिये मिटा दे यह सर प्रिवच्चों अब थार्ड हम पाइन करेंगे टोटल सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर टोटल सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर हैलो सिरेंडर हो डबल यल प्रिवच्चों टोटल सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर यहां पर लिखेंगे कवर्ड सी का मतलब हो गया कवर्ड यस का मतलब हो गया सर्फिस एक इड़ा कवर्ड सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर इसकी मियन क्या है कवर्ड सर्फिस एरिया आफे हैलो सिरेंडर टीक है फिर प्लस two area of base ring area of base ring area of base ring औरहीक को बत्चों इना करते हैं, देखे एक center एक सेंटर है ना यह क्या है यह सेंटर है इस सेंटर कुलेट करते हुए हमने एक सर्किल ड्रा कर लिया ठीक है इसी और इसकी रेडियस जो है इसमाल आर है और एक रेडियस लेते हुए एक सर्किल हमने यह ड्रा कर लिया तिके इसकी रेडियस जो है यह एक्स्टर्नल रेडियस ओ यह है इसी को बोलते हैं रिंग क्या बोलते हैं रिंग जिसको हम डार्ट कर रहे है किसी का एरिया हमें निकालना है इसका एरिया कैसे आएगा बड़े सर्किल के एरिया में से छोटे सर्किल के एरिया को क्या करें बच्चों सब्टेक्स कर देंगे एरिया आप बेस रिंग निकलाएगा covered surface area अभी आपने निकाला है क्या 2 pi 2 pi factor R 2 pi R H और ये निकाला है 2 pi R H इतना तो हो गया बच्चों क्या covered surface area ये आफे हैडो cylinder ठीक है plus 2 2 pi कामन ने लिए पूरा लिखते हैं पार्मूला 2 अब जो है यहाँ पर क्या है बड़े circle का area लिखेंगे यहाँ लिखेंगे pi R square minus यहाँ लिखेंगे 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 पाई R square ठीक है और ये होगा square unit अब हम बड़े break up में इस पूरे पार्मूले को दिखा दे रहे हैं और आप learn कर लिखेंगे ठीक यह यहनी total surface area आफे है लो सिरिंडर होगा बच्चों 2 pi r h plus 2 pi small r h plus 2 pi r square minus pi r square unit क्या होगा square unit square units में आएंगे ठीक है बच्चों इसकी मेनिक क्या है total surface area आफे है लो सिरिंडर इसको नोट कीजिए मिटा दें यह सिरिंडर प्रोबदेंगे लो सिरिंडर